Hello friends, welcome to our YouTube channel cyber world. दोस्तों आज के इस वीडियो में आप सीखेंगे MS PowerPoint के Drawing Block के बारे में। इसके पिछले वीडियो में मैंने clipboard, slide, font, paragraph block के बारे में बता दिया। आज हम सीखेंगे ड्राइंग ब्लॉक में arrange, quick style, shape fill, shape outline, shape effect options के बारे में। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। उससे पहले अपने भाई का नाम जान लीजिए। मेरा नाम है पवन और आप देख रहे हैं cyber world YouTube channel. तो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। इसमें हमारा सबसे पहला ऑप्शन है Shape. इसमें आपको काफी सारे Shape दिखेंगे। आप Shape के ड्रॉप डाउन बटन पर जैसे ही क्लिक करते हैं तो आपके सामने इतने सारे Shape शो करेंगे। आप जिस भी Shape को अपने प्रेजेंटेशन में इंसर्ट करना चाहते हैं तो आप आसानी से यहाँ से इंसर्ट कर सकते हैं। उसके लिए सिंपली आपको उस Shape पर माउस का लेफ्ट की प्रेस करते हुए अपने स्लाइड पर बैक कर देना है। इस तरह से आप देख सकते हैं हमारे सामने ये Shape ड्रॉ हो गया। फ्रेंड्स, जैसे ही आप Shape को ड्रॉ कीजिएगा तो आपके इस टैब्स एंड पैनल वाले ब्लॉक में आपको एक फॉर्मेट टैब शो करेगा। इसमें आपको काफी सारे ऑप्शंस दिखेंगे जो कि मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। आज हम सीखते हैं ड्राइंग ब्लॉक में सारे ऑप्शंस के बारे में। तो सबसे पहला हमारा Shape, इस तरह से आप यहाँ से Shape इंसर्ट कर सकते हैं। अब हमारा नेक्स्ट ऑप्शन है Arrange. इसके लिए एक और Shape सबसे पहले मैं इंसर्ट कर लेता हूँ। इस तरह से हमारे पास अब दो Shape इंसर्ट हो चुके हैं। अब हमारा नेक्स्ट ऑप्शन है Arrange. जैसे ही आप Arrange के ड्रॉप डाउन बटन पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने इतने सारे ऑप्शन शो करेंगे। बारी बारी से हम इन सारे ऑप्शंस के बारे में सीखेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं अभी हमारे सामने सारे ऑप्शंस हाइड हैं क्योंकि अभी हमने किसी भी Shape को सिलेक्ट नहीं किया है। जैसे ही हम इस Shape को सिलेक्ट करते हैं तो Arrange ब्लॉक में आप देख सकते हैं हमारे Order Object के सारे ऑप्शन अनहाइड हो चुके हैं। हमारा सबसे पहला ऑप्शन है Bring to Front. इस ऑप्शन की हेल्प से आप अपने सिलेक्टेड Shape को किसी भी Shape या टेक्स्ट के फ्रंट में यानी ऊपर ला सकते हैं। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं और उसके बाद आप इस Shape को इस पर ड्रैग कीजिएगा तो आपका ये जो सिलेक्टेड Shape है वो ऊपर में फ्रंट में रहेगा। इसे आप अच्छे से समझें। इसके लिए आपको सबसे पहले हम इस Shape के कलर को चेंज कर लेते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर इस Shape के कलर को रेड फिल कर दिया है। हमारा नेक्स्ट ऑप्शन है Send to back. इस ऑप्शन के हेल्प से आप अपने सिलेक्टेड Shape को टेक्स्ट या किसी अदर Shape के बैक में भेज सकते हैं। इसके लिए आपको सिंपली Arrange के ड्रॉप डाउन बटन पर क्लिक करना है और बैक टू सेंड पर क्लिक करना है। इस तरह से आप देख सकते हैं हमारा ये सिलेक्टेड Shape बैक में चला गया है। इस तरह से आपने सीखा Arrange ब्लॉक में Bring to Front और Send to back option का यूज करना। अब हमारा नेक्स्ट ऑप्शन है ब्रिंग फॉरवर्ड और Send Backward. इस ऑप्शन के हेल्प से आप किसी Shape को लिखे गए टेक्स्ट के बैकवर्ड और फॉरवर्ड में कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम यहाँ पर कुछ टेक्स्ट को टाइप कर लेते हैं और आपको दिखा देते हैं। यहाँ पर मैंने cyber world type कर लिया और यहाँ पर और उसके बाद मैं एक Shape को इंसर्ट कर लेते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर एक Shape को इंसर्ट कर लिया और यहाँ पर मैंने एक टेक्स्ट को टाइप कर लिया है। अब हमारा नेक्स्ट ऑप्शन है ब्रिंग फॉरवर्ड और Send Backward. जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने उस Shape को इस टेक्स्ट के ऊपर लाया तो ये ढक गया। अगर आप चाहते हैं कि ये Shape जो हमारा सिलेक्टेड Shape है वो टेक्स्ट के पीछे चला जाए तो आप Send Backward पर क्लिक कर सकते हैं। इस तरह से आप देख सकते हैं हमारा ये Shape बैकवर्ड में चला गया। इस तरह से आपने सीखा Arrange ब्लॉक में Order Object के सारे ऑप्शंस के बारे में। अब हमारा नेक्स्ट ऑप्शन है Group Object. इस ऑप्शन के हेल्प से आप किसी दो ऑब्जेक्ट को या किसी दो या दो से अधिक Shape को Group कर सकते हैं, जिससे आप एक साथ उन सारे शेपों को एडिट कर पाएंगे। तो चलिए हम बता देते हैं। उसके लिए सिंपली हमें सबसे पहले दो Shape को सिलेक्ट कर लेते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर दो Shape को सिलेक्ट कर लिया। अगर आप चाहते हैं इन दोनों Shape को Group करना तो सिंपली आपको पहले एक Shape को सिलेक्ट करना है और उसके बाद अपने कीबोर्ड से कंट्रोल बटन प्रेस कर दूसरे Shape को माउस के थ्रू सिलेक्ट करना है। इस तरह से आप देख सकते हैं हमारा ये दोनों Shape एक साथ सिलेक्ट हो गया है और ये Group हो चुका है। इसके बाद आपको सिंपली Arrange ब्लॉक में जाना है और यहाँ पर Group पर क्लिक कर देना है। अब जो भी एडिटिंग हम एक Shape पर करेंगे वो दोनों Shape पर सेम एडिट होगा। तो इस तरह से आपने सीखा किसी भी Shape को Group कराना। अब हमारा नेक्स्ट ऑप्शन है Ungroup. इस ऑप्शन की हेल्प से आप अपने Group किए गए Shape को Ungroup कर सकते हैं। इसके लिए आपको सिंपली Arrange ब्लॉक के Ungroup पर क्लिक करना है। इस तरह से आप देख सकते हैं हमारा ये Ungroup हो चुका है, बट अभी भी दोनों सिलेक्ट है। अगर आप इसे अनसिलेक्ट करना चाहते हैं तो फिर से कंट्रोल बटन प्रेस कर और एक Shape पर माउस का लेफ्ट की प्रेस कर दें। इस तरह से आप देख सकते हैं हमारा ये दोनों Shape अलग अलग हो चुका है। अब हमारा नेक्स्ट ऑप्शन है Regroup. अगर आप चाहते हैं कि आपने दोनों Shape को Group किया था, अगर आप चाहते हैं वापस से वैसे ही ये दोनों Shape आपस में Group हो जाए तो आपको सिंपली एक Shape को सिलेक्ट करना है और Arrange ब्लॉक के Regroup पर क्लिक कर देना है। इस तरह से आप देख सकते हैं हमारा ये Ungroup किया हुआ Shape वापस से Regroup हो चुका है। इस तरह से आपने सीखा Arrange ब्लॉक के Order Object और Group Object के सारे ऑप्शंस के बारे में। अब हमारा नेक्स्ट ऑप्शन है Position Object के Align Group में। इसमें आपको काफी सारे ऑप्शन शो करेंगे। सबसे पहले हमारा ऑप्शन है Align लेफ्ट। इस ऑप्शन के हेल्प से आप अपने सिलेक्टेड Shape के Align को चेंज कर सकते हैं। इसके लिए आपको सिंपली इसको सिलेक्ट करना है और Arrange ब्लॉक के Align Group में जाकर Align लेफ्ट जैसे आप करते हैं तो आपका सिलेक्टेड Shape लेफ्ट साइड में चला जाएगा। उसी तरह अगर आप चाहते हैं ये हमारा Shape राइट साइड में चला जाए तो राइट में, अगर आप इसे जिस भी लोकेशन में रखना चाहते हैं तो आप इसे आसानी से कर सकते हैं। इस तरह से आपने सीखा Arrange ब्लॉक के Align ऑप्शंस के बारे में। Rotate, इस ऑप्शन की हेल्प से आप अपने सिलेक्टेड Shape को Rotate कर सकते हैं। इसके लिए आपको सिंपली उस Shape को सिलेक्ट करना है और Rotate पर जाना है। उसके बाद आपके सामने चार ऑप्शन दिखेंगे, आप बारी बारी से यहाँ पर अपने हिसाब से इसे Rotate कर सकते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर Rotate 90 डिग्री पर क्लिक किया तो आप देख सकते हैं हमारा Shape किस तरह से Rotate हो रहा है। तो इस तरह से आपने सीखा Arrange ब्लॉक में order object, group object, position options के बारे में। अब हमारा नेक्स्ट ऑप्शन है Selection Panel. इस ऑप्शन की हेल्प से आप अपने स्लाइड की काफ़ी सारी जानकारियाँ ले सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर जैसे ही Selection Panel पर क्लिक किया तो आपके सामने सिलेक्शन और विजिबिलिटी का विंडो ओपन हो गया है, जिसमें आपको शो कर रहा है group 8, rounded rectangle 5, rectangle 4, title 1, rectangle 3, subtitle 2। यहाँ पर आपको रेक्टेंगल 3 शो कर रहा है। इसके लिए यहाँ पर हमने 3 रेक्टेंगल को इंसर्ट किया। सबसे पहला ये, सेकेंड और ये हमारा थर्ड। इस तरह से आप देख सकते हैं जिस भी लोकेशन पर जा रहा हूँ तो आपको यहाँ पर वो प्रीव्यू शो कर रहा है। तो इस तरह से आपने सीखा Arrange ब्लॉक के सारे ऑप्शन एंड कमांड्स के बारे में। अब हमारा नेक्स्ट ऑप्शन है क्विक स्टाइल। इस ऑप्शन के हेल्प से आप अपने सिलेक्टेड Shape की स्टाइल को क्विकली और काफी अट्रैक्टिव तरह से चेंज कर सकते हैं। तो इसके लिए सिंपली आपको Shape को सिलेक्ट करना है और क्विक स्टाइल के ड्रॉप डाउन बटन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप क्विक स्टाइल के ड्रॉप डाउन बटन पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने इतने सारे स्टाइल शो करेंगे। आप जिस भी स्टाइल में अपने Shape को ड्रॉ करना चाहते हैं तो आप आसानी से उसे सिलेक्ट करें और उसे ड्रॉ कर लें। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं जिस भी स्टाइल को सिलेक्ट करता हूँ वो यहाँ पर आपको प्रीव्यू शो कर रहा है। तो इस तरह से आपने सीखा क्विक स्टाइल ऑप्शंस के बारे में। अब हमारा नेक्स्ट ऑप्शन है Shape Fill. जैसा कि आप जानते हैं Shape Fill यानी अगर आप चाहते हैं अपने Shape में कुछ फिल करना है, जैसे कि आप पिक्चर, ग्रेडियंट, टेक्सचर और काफी सारे कलर को भी फिल कर सकते हैं। तो मैंने आपको कलर फिल करके तो दिखा दिया, अब हम सीखते हैं पिक्चर को फिल करके। इसके लिए सिंपली मैं यहाँ पर इस Cyber World यानी रेक्टेंगल Shape को सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद Shape Fill पर क्लिक कर पिक्चर पर क्लिक करता हूँ। जैसे आप पिक्चर पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने इंसर्ट पिक्चर का विंडो ओपन हो जाएगा। इसमें आप जिस भी लोकेशन में आपने उस पिक्चर को इंसर्ट किया है तो आप आसानी से उसे यहाँ से फिल कर सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने आप इस इमेज को सिलेक्ट किया और उसके बाद इंसर्ट पर क्लिक किया तो आप देख सकते हैं हमारा वो इमेज इस Shape के अंदर फिल हो चुका है। इस तरह से आप अपने Shape में पिक्चर को इंसर्ट कर सकते हैं। हमारा नेक्स्ट ऑप्शन है ग्रेडियंट। इसमें आप अपने Shape में ग्रेडियंट को भी फिल कर सकते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर इसे सिलेक्ट किया और आपको यहाँ पर प्रीव्यू दिख रहा है। हमारा नेक्स्ट ऑप्शन है टेक्सचर। इस ऑप्शन की हेल्प से आप अपने सिलेक्टेड Shape में टेक्सचर को भी इंसर्ट कर सकते हैं। इस तरह से आपने सीखा Shape Fill ऑप्शंस के बारे में। अब हमारा नेक्स्ट ऑप्शन है Shape Outline. Shape outline यानी Shape की जो बाहरी हिस्से में आपको आउटलाइन दिख रही है, इस आउटलाइन के विड्थ को मोटा पतला करना है, इसके कलर को चेंज करना चाहते हैं तो आप आसानी से कर सकते हैं। इसके लिए सिंपली आपको Shape Outline के ड्रॉप डाउन बटन पर क्लिक करना है। आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारे सामने इतने सारे कलर शो कर रहे हैं। अगर आप जिस भी कलर में अपने Shape के आउटलाइन को चेंज करना चाहते हैं तो आप यहाँ से आसानी से कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर सबसे पहले रेड को सिलेक्ट कर लेते हैं और उसके बाद देख सकते हैं दोनों Shape का आउटलाइन का कलर हमारा रेड हो चुका है। अगर आप चाहते हैं इस आउटलाइन के विड्थ को मोटा या पतला करना तो आप आसानी से विड्थ पर जाकर इसे जितने पिक्सल में आप मोटा करना चाहते हैं आप आसानी से यहाँ से कर सकते हैं। जैसा कि मैंने यहाँ पर 6 pt को सिलेक्ट कर लिया और आप देख सकते हैं हमारा ये सिलेक्टेड Shape का पिक्सल मोटा हो चुका है। इस तरह से आपने सीखा Shape के आउटलाइन के कलर को चेंज करना और उसके विड्थ को मोटा या पतला करना। अगर आप चाहते हैं अपने Shape के जो आउटलाइन है उसके डैशेस को अट्रैक्टिव और कलरफुल बनाना तो आप यहाँ से आसानी से कर सकते हैं, जैसा कि आपको प्रीव्यू शो कर रहा है। इसके बाद मैं यहाँ पर इस Shape को सिलेक्ट कर यहाँ पर डैशेज आपको शो करके दिखा देता हूँ।
इस तरह से आपने सीखा Shape Fill और Shape Outline ऑप्शंस के बारे में। अब हमारा नेक्स्ट ऑप्शन है shape effect. Shape effect option से आप अपने Shape को काफ़ी अट्रैक्टिव और इफेक्टिव बना सकते हैं। इसके लिए आपको सिंपली Shape को सबसे पहले सिलेक्ट करना है और Shape इफेक्ट के ड्रॉप डाउन बटन पर क्लिक करना है। इसमें आपको टोटल 7 ऑप्शन शो करेंगे। हर एक ऑप्शन में आपको और भी काफ़ी सारे ऑप्शन दिखेंगे, जैसा कि आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं। हमने यहाँ पर shape effect drop down button पर क्लिक किया तो हमारे सामने इतने सारे ऑप्शन शो कर रहे हैं। आप जिस भी तरह के इफेक्ट को अपने Shape में लाना चाहते हैं तो आप आसानी से यहाँ से ला सकते हैं। अगर आप इसे Rotate करना चाहते हैं तो आप आसानी से यहाँ से भी Rotate कर सकते हैं। तो इस तरह से आपने सीखा Shape इफेक्ट ऑप्शंस के बारे में। अगर आप चाहते हैं इन सारे Shape को एक साथ डिलीट करना तो सिंपली आपको अपने माउस से इन सारे Shape को सिलेक्ट कर लेना है या अपने कीबोर्ड से कंट्रोल और ए बटन प्रेस करना है, जिससे हमारा ये सारा Shape सिलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद आपको सिंपली अपने कीबोर्ड से डिलीट बटन प्रेस कर देना है। इस तरह से आप देख सकते हैं हमारा ये सारा एडिटिंग फॉर्मेटिंग किया हुआ सब कुछ डिलीट हो चुका है। तो फ्रेंड्स, I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको इस वीडियो से थोड़ा भी हेल्प हो तो इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, और ऐसे ही कंप्यूटर और टेक्निकल रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बगल के बेल आइकन को प्रेस कर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लें ताकि आने वाली सारे इंटरेस्टिंग वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। Thank you for watching this video.